मित्रो आज का दिन भारती जन्ता पार्टी के लिए और व्यक्तियत रूफ से मेरे लिए भी आनंद और प्रसन्निता का दिन है आज मुझे स्रिद्धे राजमाता जी की याद आ रही है वो भारती जन्ता पार्टी के लाखों लाख बेटे बेटियों की मा थी बजपन से उनका स्ते हैं और प्यार हम जैसे भारती जन्ता पार्टी के हजारों लाखों कारीकरताओं को मिलता था वो स्ते हैं आदमीता और प्रेम की पृतिमूर्ती थी और भारती जन्संग के काम को देश विसेशकर मद्धिप्रदेश में इस्थापित करने में उनका अतुलनी योगदान था आज उनके पोते श्रीमान जियोतराजित सिंधिया जी भारती जन्ता पार्टी के परिवार में समलित हुए है यह सोदराजी मेरे साथ है पूरा परिवार आज भारती जन्ता पार्टी के कारी करता के नाते काम कर रहा है श्री जियोतराजित सिंधिया जी युवाव उर्जावान और कल्पना सीड मस्तिस के धनी नेता है वैसी परंपरा से आते हैं जिसने राजनीती को जन्ता की सेवा का माध्यम माना है लगवग अठारा महीने पहले 2018 में बड़े उत्सास से उन्होंने कांग्रेस पालिटी के लिए बद्प्रदेश में काम किया था लेकिन कांग्रेस की कमलनास सरकार ने मद्प्रदेश को तबाह और बरबाद कर दिया है बादे नहीं निभाए बचन तोड़ दिये गए और प्रदेश में ऐसी लूट का उधारण आज तक कभी देखने में नहीं आया इस्टाचार के नित नए रिकार्ड बनाए इस सरकार ने भाजपा की सरकार की जनकल्यानकारी योजना को बंद कर दिया गया और जैसा उन्होंने कहा किसान से लेके नोजवान तक माताएं बेहने तक आज इस सरकार से परेशान और कोस रही है और इसलिए एक तरफ मानी प्रदान मंतरी स्रीमार नरेंदर मोदी जी के नित्रत में विस्वास करते हुए सबका साथ सबका विकास सबका विस्वास के मूल मंत को मानते हुए हमारे राष्टी अद्रक्ष जेपी नडड़ा जी के नेत्रत में अमित साहजी के साथ राष्ट की सेवा के लिए जनता की सेवा कि लोनों ने भारती जनता पार्टी को चुना है मैं उनका भारती जनता पार्टी में हिर्दय से स्वागत करता हूँ और मुझे विश्वास है कि उनके भारती जनता पार्टी में आने से मद्वप्र देश में पहले से ही मजबूत भारती जनता पार्टी और मजबूत होगी और पूरे देश में भी उनकी सक्रीता का लाब भारती जनता पार्टी को मिलेगा में भारती जनता पार्टी में उनके प्रिवेस पर हम भारती जनता पार्टी मद्ध प्रदेश के परिवार के साथ ही उनका स्वागत करते हैं साथ मिलके चलेंगे मद्ध प्रदेश को आगे बढ़ाएंगे जनता की बहतर सेवा करेंगे धन्यवाद